पूरी दुनिया अब तक इस्राइल और हमास का जो युद चल रहा है उसकी destructive जो images थी जिस तरीके की विद्वन सक तस्वीरे निकल कर सामने आई थी कोई अब तक भूल नहीं पाया चाहिए रश्या युक्रेन का युद हो या फिर इस्राइल और हमास का युद हो लेकिन इन स समझें कि यह हूती विद्रोही जो है वो है को अगर शॉट में समझा जाए तो जिस तरीके से हमास एक आतंकवादी संगठन है ठीक वैसे ही हूती विद्रोहीों को भी आतंकवादी संगठन ही कहा जाता है यमन में आपे समझें कि यमन में जो है यमन की सरकार का नहीं चलत लेकिन इन सब के बीश में समझें कि यह लड़ाई की शुरुवाद जो है वह कहां से हुई इस लड़ाई की शुरुवाद की नीव इसराइल हमास के युद्ट के वक्त ही रख दी गई थी जिस तरीके से लगातार हूती विद्रोही जो है वो यह बात कह रहे थे कि हम हमास के सपोर्ट में है अब हमाज के सपोर्ट में है तो क्या कुछ किया गया द्रिसल लाल सागर लाल सागर वो जगा जहां पर सबसे जहाजों कहने की जो शिप्स वहाँ पर तैना थे उनको निशाना बराना शुरू कर दिया 20 से जादा हमले जो है वो जंगी जाजों पर किये गए बार बार जो है ये कोशिश की जाती रही तमाम देशों की तरफ से कि हूती विद्रोही जो है वो समझ जाए कि वो जो है बार-बार उन्हें कोशिश की जाती रही बार-बार बात करने की कोशिश की जाती रही चाहे वो भारत हो अमारिका हो ब्रिटेन हो चीन हो फ्रांस हो क्यों कि तमाम देशों की जहाज वहाँ पर उस लालसागर में ऐसा कुछ हुआ नहीं हूती विद्रोही जो है वो समझने को तयार नहीं थे अब क्या था अब कुछ हुआ इस तरीके से कि अमेरिका और बिटेन के बीश में लगातार कई की में थे अंब बात करें तो सबसे बड़ा वेपारिक शित्र ये बात हर को इंटाना है लेकिन अब जब इतने जादा जगी जहाजों को निशाना बनाएत्या और अमारिका और ब्रिटेन साहत आकर यह operation कर रहे हैं तो जाहिर तोर पर ये कहा जा रहा है कि हूती विद्रोही जो हैं वो भी चुप नहीं बैटेंगे और आने वाले दिनों में अरब सागर में और भी लड़ाई जो है वो तीसरे मोर्चे पर जो है वो बहुत जादा बढ़ सकती है